मुझ से बोल नहीं सकता ये व्यक्ति हाथ के इसारों से क्या कहना चाता है पहले इसे समझने की कोशिश कीजिए नई तो फिर हम बताते हैं कि ये क्या कहना चाता है एक मिन्ट एक मिन्ट एक मिन्ट क्या दिक्कत क्या थी एक अगरत अब मारते ही शुरूंगया और आएगा क्या चौर्ण चार दिन तक लगातार उस कुंड के फेरिया दी और उसके बाद बाबाजी के पास गया तो बाबाजी ने मेरे कान के नीचे से एक नसू दबा कर और मुझे ठपी मार कर हटा दिया और मैं कानों से सुनने लग गया और अब मैं मुझे बोल नहीं सकता और जल्द ही मैं मुझे बोलने भी लगूँगा तो अहाज के हाथ के सारों से ये पता चल रहा है कि इसके कान पर किसी परकार का जो था वो जाड़ा जप्टा किया या जो कंबल थी वो घुमाई या क्या था वो पता नहीं पर इसका कहने का ये अर्थ था कि ये पहले कानों से सुन नहीं सकता था मुझे बोल नहीं सकता था पर मुझे अब भी ये बोल नहीं सकता है पर कानों से अब ये खुले अक्सर जो है वो सुन पा रहा है इसने कहा कि मैं अब कानों से ठीक तरे से सुन पा रहा हूँ तो देखे किस परकार से जो बालोतरा के आसोतरा में जो मेला लगा हुआ है जहाँ पर काली कंबल वाले बाबाजी आये हुए है वहाँ पर किस परकार से जो कानों से सुन नहीं सकते हैं मूँ से बोल नहीं सकते हैं पैरों से चल नहीं सकते हैं वो भी भागते हुए नजर आ है कि मेरी कान के नीचे हिलाया और मुझे थापी देकर उठा दिया और कहा कि अब जा और मैं सुनने लग गया क्या दिक्कत क्या थी है और अब मारते ही शुरू हो गया कि दिख्या और आएगा किया व्यूद्धाश्य का इक मिन्टी दिक्कत क्या थी और अब मारते ही शुरू हो गया आएगा किया तो पारी कि